आप देखिए यह विडियो, माया ट्यूटर पर मुफ्ट कूपन कोड साइट पर बैनर में दिया गया है, अभी पंजी करन करें, फ्री में ओनलाइन क्लास लें हमारे देश में कई प्रतिभाशाली शिक्षन शिक्षक हैं, प्रहिनिया और बेरोजगार बहुत कम दरों पर कक्षाएं लगाकर जीवन यापन करते हैं, लेकिन जब कॉविड आया तो वे क्लास नहीं ले सके, इतने सारे महान शिक्षन अप के आगमन के साथ कई ने अपने छात्रों को खो दिया है, वेब साइट को बड़ी रकम में नहीं बनाया जा सका, लेकिन इस प्रकार के होम ट्यूशन का उप्योग शिक्षक माया ट्यूटर्स डॉट कॉम पर बहुत कम मासिक दर पर कक्षाए लेने के लिए कर सकते हैं, यदि आप केवल एक बार वीडियो रिकॉर्ड करते हैं और इन कक्षाओं को सूची बद करते हैं, तो आप अगले वर्ष फिर से इन कक्षाओं का उप्योग कर सकते हैं, प्रोबोटिक्स के लिए कक्षाएं सूची बद होने के बाद बाद में क चक्षाइन लेने की कोई आवश्यक्ता नहीं है। साथ ही अब आप जूम अप और गूगल मीट के जरिये लाइव क्लासेज ले सकते हैं। यह सब माया वैब पोर्टल के जरिये बड़ी आसानी से किया जा सकता है। आपके चात्रों के अलावा अन्यदूर के चात्र इस पोर्टल के माध्यम से आपको धून सकते हैं। उन्हें अपना चात्र बनाए और कक्षाइन ले। एक और विशेशता यह है कि आपको बहुत सारे च्यूशन चात्र मिलते हैं। इस युग में जहां शिक्षा एक व्यवसाई बन गया है, यह साबित करके की शिक्षा केवल एक व्यवसाई नहीं है, अपने कौशल को साबित करी, बहतर आए प्राप्त करी, अधिक जानने के लिए यह वीडियो दे। प्रशन एक, कौन उप्योग कर सकता है? प्रोबोटिक्स क्लास क्या है? क्लिय किया जा सकता है, शिक्षकों को बाद में ट्यूशन लेने की जरूरत नहीं है, अधिक जानकारी के लिए यह कैसे काम करता है? माया वेब पोर्टल पर मैं किन विशयों की ट्यूशन ले सकता हूँ? स्कूल पाठ्यक्रम, कॉलेज पाठ्यक्रम, पश्चिमी संगीत, करनाटक संगीत, संगीत वाद्ययंत्र, नृत्य, खाना बनाना, सिलाई चित्रकारी, पीएसी, बैंक प्रवेश कोचिंग, भाशा अध्ययन, आप लेखानकन, मनो विज्ञान, दर्शन, यह सब विशय जै से सभी विशयों में कक्षाएं ले सकते हैं, शिक्षक छात्रों से फीज कैसे लेते हैं, फीज सीधे छात्रों से ली जानी चाहिए, इसके लिए शिक्षक के प्रोफाइल पर शुल्क भुगतान करने वाला बैंक खाता और पैमिंट वालेट क्यू आर कोड प्रदर्शित क करने के विकल्प हैं, क्या मुझे माया ट्यूटर को छात्र शुल्क में से कोई कमीशन देना होगा? नहीं, इस वेब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों से केवल किराया लिया जाता है, शिक्षकों से कोई अन्य शुल्क नहीं लिया जाता है, माया पोर्टल क माध्यम से ऑनलाइन ट्यूशन सुविधा की दर क्या है माया बहुत कम मास से किराया लेती है अधिक जानकारी के लिए मूल्य देखें क्या मुझे भुगतान करने से पहले डेमो मिल सकता है जी हां बिलकुल आपको साथ दिन का डेमो मिलेगा शिक्षकों के लिए डेमो प्रा आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं तो आपको पहले साथ दिनों के लिए सभी सुविधाओं के साथ एक डेमो प्राप्त होगा मत भूलो यदि आप एक शिक्षक हैं तो केवल पहली बार शिक्षक के रूप में पंजी करन करें यदि आप एक छात्र के रू अगर आप शिक्षक हैं तो यहां शिक्षक के रूप में पंजी करण करें। पहले इस फॉर्म को भरेन, नियम और शर्तने स्वीकार करें। रजिस्टर पर क्लेक करें। अपने मेल पर जाने के बाद। माया ट्यूटर सक्रियन मेल खोलें। सक्रियल लिंक पर क्लेक करें। मेंबर लॉग इन का चायन करने के बाद। अपना मेल आईडी और पासवर्ड दर्ज करें। और फिर लॉग इन करें। यहां गूगल के साथ लॉग इन चुने। देमो अब तैयार है। अपनी प्रोफाइल संपादित करें। डेमो के बाद माया वेब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों के लिए क्या दर है। खृप्या यह कीमत देखें। इस पोर्टल पर कितने पाठ्यक्रम सूची बद किये जा सकते हैं। पाठ्यक्रम असीमित के रूप में सूची बद किया जा सकता है। आप असी मिठ छात्रों को जोड सकते हैं। क्या इस पोर्टल में लाइव क्लास लेने की कोई सुविधा है। आप यूट्यूब लाइव विडियो लिंक को सूची बद करके लाइव क्लास ले सकते हैं। अभी रजिस्ट करें और अधेग जानकारी के लिए डेमो आजमाएं। पार्थ्यक्रमों को सूची बद करने में मेरी सहायता कौन कर सकता है। एक बार शिक्षक बंजीकृत हो जाने के बाद पार्थ्यक्रम की सूची कैसे बनाएं। पीडिएफ कैसे सूची बद करें और लाइव क्लास कैसे लें। इस पर हर जगह वीडियो होंगे। आए इन वीडियो को देखें और पार्थ्यक्रम की सूची बनाएं। मैं एक छात्र हूं। क्या मुझे माया पोर्टल पर शुल्क देना होगा। नहीं। यह छात्रों के लिए सौ प्रतिशत मुफ्त है। छात्र शिक्षक और पार्थ्यक्रम पा सकते हैं। लेकिन ट्यूशन फीज सीधे शिक्षकों को देनी होगी। मैं एक शिक्षक और एक छात्र के रूप में पार्थ्यक्रम कैसे ढूंड सकता हूं। पार्थ्यक्रम का नाम शिक्षन विशय। संस्थान का नाम और स्थान के लिए यहां खोजें। यहां अपना मोबाइल नंबर या मेल आईडी दर्ज करें। स्थान दर्ज करें और खोजें। अब आप चयनित क्षेत्र में शिक्षक पा सकते हैं। यदि आपको इस क्षेत्र में शिक्षक नहीं मिलते, तो अन्यस्थानों के नामों से खोजें। वर्तमान शिक्षकों का वेब पोर्टल खोलें। अब आप इस शिक्षक का संपर्ग पता। WhatsApp नंबर और पाठ्यक्रम की जानकारी देख सकते हैं। यहां आप सीधे शिक्षकों के WhatsApp पर चैट कर सकते हैं। या शिक्षक यहां मेल द्वारा ट्यूशन की जानकारी मांग सकते हैं। लेकिन अगर आप शिक्षक की जानकारी नहीं देख पा रही हैं। तो आपको पंजी करन या लॉग इन करने की आवश्यक्ता है। एक रजिस्टर क्या है? लॉग इन क्या है? यदि आप इस वेब पोर्टल पर पहली बार जा रहे हैं, तो आपको पंजी करन करना होगा। यदि आप एक छात्र हैं, तो आपको यहाँ एक छात्र के रूप में पंजी करन करना होगा। मत भूलो, यदि आप एक छात्र हैं, तो केवल पहली बार एक छात्र के रूप में पंजी करन करें। यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं, तो आप इस पोर्टल पर अध्यान नहीं कर पाएंगे। सबसे पहले, छात्रों को यहां पंजी करन करना होगा, इन सभी फॉर्म को भरेन, आपके मेल पर जाने के बाद, माया ट्यूटर एक्टिवेशन मेल खोले, एक्टिवेट लिंक पर क्लिक करें, रजिस्टर अब पूरा हो गया है, अब आप अपनी मेल आईडी और लॉग इन कर सकते हैं, चयान करें, मेंबर पहुझ, अपनी मेल आईडी और पास्वर्ट से लॉग इन करें, या गूगल के साथ लॉग इन का चयान करें, उन विशयों और शिक्षकों को खोजें जिनकी आपको आवश्यक्ता है, इसके लिए यहां खोजें, घ्लي काम मोड़ दोरो से लॉग जज ऑंजी हमें, आपको तोरो से लॉग brings लुट झाल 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 झाल